जी हाँ दोस्तों, आप सभी से अनुरोध है एग्जाम हॉल में प्रवेश करने से पहले मेरे द्वारा दिए गए क्वेश्चन को अवश्य देख लेना, ठीक है, क्योंकि यही प्रश्न आपके एग्जाम में सेम टू सेम छपने वाले हैं। साथ ही साथ आपको किसी भी ऑनर्स पेपर या सब्सिडरी पेपर का नोट्स या सजेशन चाहिए तो मुझे कमेंट करके बताओ। आपको यहाँ पर सभी ऑनर्स पेपर और सब्सिडरी पेपर का नोट्स बिल्कुल निःशुल्क में दिए जाते हैं, जिसके एक भी रुपए नहीं लिए जाते। तो प्यारे दोस्तों, आप लोगों के लिए मैं इतना सारा मेहनत कर रहा हूं, तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। बीए द्वितीय वर्ष, जिसे आप BA 2nd year या BA Part 2 भी बोल सकते हो, Anicient History बोलो तो प्राचीन इतिहास में अभी तक में जितने भी सवाल पूछे गए हैं और भविष्य में जितने भी सवाल पूछे जाएंगे वो सारे सवाल यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे। यदि आपने video number 1 नहीं देखा तो video number 1 देख लेना, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। इसके बाद video number 2 देखना, इसके बाद काफ़ी मज़ा आएगा आपको, ठीक है। इससे बाहर एक भी सवाल आपके एग्जाम में नहीं बनने वाले हैं दोस्तों, ये 100% गारंटी है। सेकेंड ईयर में से कुछ छात्र ऐसे भी हैं जो कि कंपटीशन एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, उनके लिए एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी है, क्योंकि इतिहास, प्राचीन इतिहास एक ऐसा सब्जेक्ट है जो कि कंपटीशन, कंपटीशन में भी सवाल पूछे जाते हैं यहाँ से, ठीक है। और एसएससी रेलवे में यहाँ से काफ़ी सवाल जो है रिपीट किए गए हैं, तो आप लोगों के पास डबल अपॉर्चुनिटी है, इसको यूं ही जाने ना दे। सवाल का तरीका, सवाल का पैटर्न जो है वो ऑब्जेक्टिव पैटर्न रहेगा, लेकिन हम लोगों का समझने का तौर तरीका जो है सब्जेक्टिव रहने वाला है। तो प्यारे दोस्तों, उम्मीद करता हूँ अंत तक हमारे साथ बने रहोगे और आपको उत्तर ना भी पता हो फिर भी आप मुझे कॉमेंट करना। यदि आपको क्वेश्चन का उत्तर पता ना हो फिर भी आप गलत हो या सही हो, परंतु आपको प्रयास करना है उत्तर देने का, तो आप मुझे कमेंट करके बताना, तो ही आपको याद होगा, अन्यथा याद नहीं होगा। कॉपी कलम लेके नहीं बैठना है, क्योंकि आपको क्लास में ही सारे प्रश्न याद होने वाले हैं। यहाँ पर पहला सवाल है आपका, जो कि एसएससी रेलवे में भी ये सवाल पूछे गए और सेकंड ईयर में तो लगातार पूछे जा रहे हैं, ठीक है। परवर्ती गुप्त नरेश महासेन गुप्त ने किस शासक को पराजित कर यश लोहित नदी तक फैलाया था? ठीक है, सबसे पहले आपको यह जानना चाहिए गुप्त, गुप्त वंश के संस्थापक कौन थे? तो श्री गुप्त, ठीक है। गुप्त वंश के संस्थापक कौन थे? श्री गुप्त, ठीक है। इनके क्रम में श्री हर्षगुप्त पहले नंबर, इसके बाद जीवित गुप्त, इसके बाद तीसरे नंबर में कुमार गुप्त, दामोदर गुप्त, महासेन गुप्त। महासेन गुप्त जो है आपके छठे नंबर में आते हैं। कौन? ये जो है महासेन गुप्त छठे नंबर में आते हैं, ठीक है। इसके बाद आते हैं माधव गुप्त, आदित्य सेन, विष्णुगुप्त एवं जीवित गुप्त द्वितीय इस वंश के शासक हुए, ठीक है। तो यहाँ पर बात की जा रही है महासेन गुप्त ने किस शासक को पराजित किया हुआ था? तो प्यारे दोस्तों, ये प्रश्न लगातार रिपीट होते आ रहे हैं। तो देवगुप्त को, ठीक है, देवगुप्त को पराजित कर महासेन गुप्त ने लोहित नदी तक, लोहित नदी तक अपना यश को फैलाया था, अपना वर्चस्व को, अपने साम्राज्य को फैलाया था। कौन? लोहित नदी तक महासेन गुप्त ने। महासेन गुप्त ने किसको पराजित किया था? देवगुप्त को। गुप्त वंश के संस्थापक कौन है? श्री, श्री हर्ष, यानी कि आपका यहाँ पर आंसर हो जाता है श्री गुप्त। गुप्त वंश के संस्थापक कौन थे? श्री गुप्त। तो प्यारे दोस्तों, यहाँ पर बात कर ले, परवर्ती गुप्त नरेश महेश महासेन गुप्त ने देवगुप्त, देवगुप्त शासक को पराजित कर अपना वर्चस्व, अपना साम्राज्य, अपना यश लोहित नदी, जी हाँ दोस्तों, लोहित नदी तक फैलाया हुआ था। Option number B is the right answer. इसके बाद क्वेश्चन नंबर आपका जो है थर्टी सेवन है, विक्रमशिला, विक्रमशिला बिहार विश्वविद्यालय की स्थापना किसने की थी? तो विक्रमशिला बिहार विश्वविद्यालय की स्थापना धर्मपाल के द्वारा की गई थी, धर्मपाल के द्वारा की गई थी। ये पाल वंश के शासक थे, ये पाल वंश के शासक थे। कौन? धर्मपाल, ठीक है। विक्रमशिला की स्थापना जो है नौवीं सदी में की गई थी, नौवीं सदी में की गई थी। विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना नौवीं सदी में की गई थी और जो है तेरहवीं सदी में, तेरहवीं सदी में जो है विक्रमशिला विश्वविद्यालय पूर्ण रूप से नष्ट हो गया था। वर्तमान में विक्रमशिला विश्वविद्यालय आपको भागलपुर, भागलपुर जिला का नाम सुना होगा, ये बिहार का एक बेहतरीन जिला है भागलपुर। भागलपुर में आपको विक्रमशिला के कुछ अवशेष देखने को मिलेंगे, ठीक है। और ये विक्रमशिला विश्वविद्यालय तंत्र मंत्र, इसके बाद आध्यात्म, आध्यात्म के लिए काफ़ी ज़्यादा मतलब फेमस था। यहाँ पर जो है आध्यात्म की शिक्षा दी जाती थी, तंत्र मंत्र की शिक्षा दी जाती थी, वशीकरण की शिक्षा दी जाती थी। प्यारे दोस्तों, यहाँ पर शिक्षा काफ़ी अच्छे तरीके से दी जाती थी। यहाँ पर कुल मिला के एक बैचेस में, एक बैच में कुल मिला के हज़ार स्टूडेंट हुआ करते थे, ठीक है। ये जो है विक्रमशिला विश्वविद्यालय कुल मिला के सौ एकड़ में फैला हुआ था, ठीक है, सौ एकड़ में फैला हुआ था। और टीचर की बात करें तो कुल मिला के हंड्रेड टीचर थे विक्रमशिला विश्वविद्यालय में। और यहाँ पे बहुत सारे बौद्ध भिक्षु भी आए थे। और यहाँ पर जो है आपको प्यारे दोस्तों बौद्ध के बारे में काफ़ी कुछ जानने को मिलेगा, ठीक है। तो कुल मिला के बात कर ले विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना जो है धर्मपाल के द्वारा की गई थी। Dharmapala, Dharmapala, option number C is the right answer आपका। क्वेश्चन नंबर थर्टी एट देखिए आपसे, विंध्य, विंध्यवन में राजश्री को खोजने में हर्षवर्धन की सहायता किसने करी? ठीक है, राजश्री जो है हर्षवर्धन की बहन थी, राजश्री जो है हर्षवर्धन की बहन थी, जो कि विंध्यवन, विंध्य एक वन है जिसमें कि वो खो गई थी और उसकी खोजने में कौन सहायता किए हुए थे इसके बारे में आपको बताना है। तो Diwakar Mitra, option number A is the right answer. Diwakar Mitra जो है हर्षवर्धन को राजश्री को खोजने में सहायता की थी विंध्यवन में। Option number A is the right answer. Next प्रश्न देख सकते हैं आप सभी, गौर नरेश शशांक किस धर्म का विरोधी था? गौर नरेश शशांक जो है वो बौद्ध धर्म के काफ़ी ज़्यादा विरोधी थे, कट्टरवाद, कट्टरवाद, ठीक है। जैसे कि बौद्ध धर्म, बुद्ध को जो है शिक्षा कहाँ पे प्राप्त हुई थी? निरंजना नदी के किनारे गया जिला में, ठीक है, गया जिला में, और एक पीपल वृक्ष के नीचे। तो पीपल वृक्ष जो है काफ़ी ज़्यादा पूजनीय हो गया था, उसको देखने के लिए दूर दूर से लोग आते थे, परंतु शशांक ने क्या किया, उसको कटवा दिया, उसको कटवा दिया था, ठीक है। गौर नरेश शशांक ने उस पीपल के वृक्ष को कटवा दिया। तो समझ सकते हैं इससे बौद्ध धर्म से कितनी, कितनी ज़्यादा नफरत थी। तो समझ सकते हो प्यारे दोस्तों, गौर नरेश शशांक जो है वो बौद्ध धर्म से बौद्ध धर्म के काफ़ी ज़्यादा विरोधी थे। तो option number C is the right answer आपका। बौद्ध धर्म के काफ़ी ज़्यादा विरोधी कौन थे? शशांक। इसके बाद शशांक किस वंश से संबंधित था? ये प्रश्न भी लगातार आपके एसएससी लेवल में पूछे जा रहे हैं और इस बार भी पूछे जाएंगे, इसमें कतई शक नहीं। ग्रुप डी में तो पूछे ही जाएंगे और सेकंड ईयर में भी पूछे जाएंगे। तो शशांक जो है गौर गौर वंश से संबंधित था। शशांक जो है गौर वंश से संबंधित था।
गौर वंश से संबंधित था। कौन? शशांक। और ये कट बौद्ध धर्म के काफ़ी ज़्यादा कट्टर थे, बौद्ध धर्म से ये काफ़ी ज़्यादा नफरत करते थे, ठीक है। इसके बाद प्यारे दोस्तों क्वेश्चन नंबर 41 है आपका, प्रयाग के प्रयाग के महामोक्ष परिषद का संस्थापक कौन था? प्रयाग के महामोक्ष परिषद का संस्थापक कौन था? ये प्रश्न भी काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन है। तो प्रयाग के महामोक्ष का परिषद का संस्थापक कौन था? हर्षवर्धन। प्रयाग जैसे आप अभी इलाहाबाद कर रहे हो और फिर से इसका राज नाम हो गया प्रयागराज। और प्रयागराज में कुंभ का मेला लगता है, कहीं ना कहीं उसमें भी जो है हर्षवर्धन इन्वॉल्व रहे थे। कुंभ का मेला आप लोग एक बार अवश्य देखने जाना, काफ़ी भयावह और काफ़ी दूर दूर से जो है अघोर लोग आते हैं, काफ़ी काफ़ी अनुपम दृश्य है प्रयाग का यदि आप कुंभ मेला में जाते हो तो। प्यारे दोस्तों option number A is the right answer हो जाता है। क्वेश्चन नंबर 42 आपका है, ह्वेनसांग के अनुसार कर्ण सुवर्ण का शासक कौन था? ह्वेनसांग के अनुसार, ठीक है, अनु ह्वेनसांग जो कि हर्षवर्धन के शासनकाल में आए थे, कुल मिला के पंद्रह वर्ष ये भारत में रहे थे। कौन? ह्वेनसांग कहाँ से आए थे? चीनी से, चीन से आए हुए थे। इनकी एक रचना है सी यू की, सी यू की एक रचना है और इसे ह्वेनसांग को जो है यात्रियों का राजकुमार भी कहा जाता है, ठीक है। इसके अनुसार ह्वेनसांग के अनुसार कर्ण सुवर्ण का शासक कौन था? ये प्रश्न भी काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन है आप लोगों के लिए। तो प्यारे दोस्तों इसका आंसर हो जाता है शशांक, ठीक है। गौर वंश के शासक शशांक जो है वो कर्ण सुवर्ण का शासक था। कर्ण सुवर्ण का शासक कौन था? शशांक, ठीक है। और ये गौर वंश से संबंधित है। कौन? शशांक। और ये बौद्ध धर्म से काफ़ी ज़्यादा नफरत करते हैं। तो प्यारे दोस्तों कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए। देववर्णक लेख किस शासक के शासनकाल का है? देववर्णक लेख किस शासक के शासनकाल का है? तो जीवित गुप्त द्वितीय, जीवित गुप्त द्वितीय, ठीक है, जीवित गुप्त द्वितीय जो कि गुप्त वंश के सबसे अंतिम शासक हुआ करते थे। जीवित गुप्त द्वितीय, जीवित गुप्त द्वितीय देववर्णक लेख के शासनकाल का है, ठीक है। Option number is the right answer. Devavarnak लेख जो है जीवित गुप्त द्वितीय के शासनकाल का है, जीवित गुप्त द्वितीय के शासनकाल का है। गुप्त वंश के संस्थापक कौन थे? श्री गुप्त, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न आप सब यहाँ पर देख सकते हो, हरहा अभिलेख की खोज किसने की थी? हरहा अभिलेख की खोज किसने की थी? हरहा अभिलेख की खोज जो है एच एन शास्त्री ने करी थी, एच एन शास्त्री ने। और राखाल दास बनर्जी किसने, किसकी खोज करी थी? तो मोहनजोदड़ो की। दयाराम सहनी, दयाराम सहनी और राखल दास बनर्जी दोनों मिलकर जो हड़प्पा सभ्यता की खोज करी थी। हड़प्पा सभ्यता की खोज दोनों मिलकर की थी, दयाराम सहनी और राखल दास बनर्जी। और एच एन शास्त्री ने हरहा अभिलेख की खोज की थी। तो प्यारे दोस्तों कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, एच एन शास्त्री ने हरहा अभिलेख की खोज की थी और दयाराम सहनी जो हड़प्पा सभ्यता की खोज करी थी। एच एन शास्त्री ने हरहा अभिलेख की खोज कब करी थी? एच एन शास्त्री, मान के चलो एच एन शास्त्री ने हरहा अभिलेख की खोज की तो कब की? आप लोगों को जो है उत्तर ना भी पता हो फिर भी आप कमेंट में उत्तर देने का प्रयास करें तो ही आपको याद होगा, अन्यथा याद नहीं होगा। तो उन्नीस सौ पंद्रह ईस्वी में हरहा अभिलेख, हरहा अभिलेख की खोज करी थी कौन? एच एन शास्त्री ने उन्नीस सौ पंद्रह ईस्वी, उन्नीस सौ पंद्रह ईस्वी हरहा अभिलेख। और हरहा अभिलेख कहाँ पर स्थित है? हरहा अभिलेख कहाँ पर स्थित है? तो प्यारे दोस्तों ये प्रश्न भी आपके लिए काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन हो जाता है, उत्तर प्रदेश में।
अब बात करते हैं यहाँ पर फाइनली हम आपसे एक प्रश्न कर रहे हैं, हरा अभिलेख, हरा, हरा अभिलेख की खोज कब की गई थी? हरा अभिलेख की खोज कब की गई थी? 1915 में। आप आंसर दोगे मुझे कमेंट करके। इसके बाद किसके द्वारा इसकी खोज की गई थी? किसके द्वारा इसकी खोज की गई थी? एच एन शास्त्री के द्वारा, ठीक है। हरा अभिलेख कहाँ पर है? तो यूपी में है, बोले तो यूपी में है, ठीक है, यूपी में है, ठीक है, आपको कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए। नेक्स्ट प्रश्न आप सब यहाँ पर देख सकते हो, क्वेश्चन नंबर 47 करा, रवि कीर्ति ने कौन सा अभिलेख लिखा था? रवि कीर्ति ने कौन सा अभिलेख लिखा था? तो एहो, ऐहोल अभिलेख लिखा था, ऐहोल अभिलेख। ऐहोल अभिलेख के रचयिता कौन है? रवि कीर्ति। ऐहोल अभिलेख से क्या सब आपको जानने को मिल सकता है? तो प्यारे दोस्तों, हर, हर्षवर्धन और पुलकेशिन द्वितीय के बीच में युद्ध हुआ था। कहाँ पर? नर्मदा नदी के किनारे, जिसमें कि हर्षवर्धन की पराजय हुई थी, ठीक है। इसी घटना को जो है ऐहोल अभिलेख में लिखा गया है और इसको किसने लिखा था? रवि कीर्ति ने लिखा था। रवि कीर्ति ने ऐहोल अभिलेख को लिखा था। Option number is the right answer. Question number 48 देख लीजिए आप सभी, उत्तर गुप्त शासक दामोदर गुप्त ने मौखरी शासक के साथ युद्ध किया, उसका नाम क्या था? उत्तर गुप्त शासक कौन थे? दामोदर गुप्त। उन्होंने मौखरी शासक के साथ युद्ध किया हुआ था और वो शासक कौन था? मौखरी के शासक कौन थे वो? तो प्यारे दोस्तों ये प्रश्न भी काफ़ी ला, ज़्यादा लाजवाब हो जाता है। सर्ववर्मा, जो कि एसएससी रेलवे के लिए काफ़ी ज़्यादा पसंदीदा प्रश्न है और सेकंड ईयर के लिए भी। सर्ववर्मा, सर्ववर्मा जो है मौखरी शासक थे उस समय, जिस समय दामोदर गुप्त के साथ इनका युद्ध हुआ था। Sarvavarma, option number is the right answer. Question number 49 देखिए, मौखरी वंश का, मौखरी वंश का राज्य कहाँ स्थापित था? मौखरी वंश का राज्य कहाँ पर स्थापित था? तो मौखरी वंश का राज्य जो है बिहार में स्थापित था, बिहार में स्थापित था। Option number is the right answer, Bihar में मौखरी वंश का राज्य स्थापित था। क्वेश्चन नंबर 50 आप सब यहाँ पर देख पा रहे हो, असीरगढ़, असीरगढ़ मुद्रालेख किस राजा का है? असीरगढ़ मुद्रालेख किस राजा का है? तो अवंती वर्मा का है, अवंती वर्मा। अ से असीरगढ़, अ से अवंती वर्मा, अ से असीरगढ़, अ से अवंती वर्मा मुद्रालेख, ठीक है। Option number C is the right answer. Question number 51 देखिए, राज्यवर्धन के पिता का नाम क्या है? राज्यवर्धन के पिता का नाम क्या है? ये प्रश्न भी काफ़ी ज़्यादा लाजवाब है। तो राज्यवर्धन के पिता का नाम प्रभाकर वर्धन है, प्रभाकर वर्धन है, प्रभाकर वर्धन। राज्यवर्धन के पिता का नाम प्रभाकर वर्धन। बादल अभिलेख संबंधित किससे है? बादल अभिलेख किससे संबंधित है, इसके बारे में आपको बताना है दोस्तों। तो पाल वंश से संबंधित है, पाल वंश से संबंधित है। पाल वंश के संस्थापक कौन थे? गोपाल। और धर्मपाल जो कि विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना करी, वो भी पाल वंश से संबंधित था। नेक्स्ट प्रश्न आप सभी देख सकते हैं, क्वेश्चन नंबर 53, निम्नलिखित में से किसने त्रिकोणात्मक संघर्ष में भाग नहीं लिया था? तो प्यारे दोस्तों यहाँ पर त्रिकोणात्मक, जी हाँ, जिसे आप त्रिकोण, जैसे कि अभी मान के चलो कि इंडिया और वेस्ट इंडीज़ में मान के चलो कि अभी क्रिकेट मैच चल रहा है, ठीक है। तो आप लोगों ने सुना होगा त्रिकोणीय सीरीज, त्रिकोणीय सीरीज, त्रिकोणीय सीरीज में कुल मिला के तीन, तीन देश जो है इसमें शामिल हो सकते हैं त्रिकोणीय सीरीज। तो प्यारे दोस्तों इसमें जो है त्रिकोणात्मक संघर्ष में, यानी कि त्रिकोणात्मक जो संघर्ष चला, युद्ध चला, इसमें कौन कौन से भाग लिए थे? तो गुर्जर प्रतिहार वंश लिए थे, पाल वंश लिए थे, राष्ट्रकूट वंश लिए थे। राष्ट्रकूट वंश के संस्थापक कौन थे? दंती दुर्ग। पाल वंश के संस्थापक कौन थे? तो प्यारे दोस्तों गोपाल। और प्रतिहार वंश के संस्थापक कौन थे? नागभट्ट, ठीक है, नागभट्ट। तो और इसके बाद प्यारे दोस्तों यहाँ पर चालुक्य वंश, त्रिकोणात्मक संघर्ष में भाग कौन नहीं लिया था? चालुक्य वंश। Option number C is the right answer आपका हो जाता है। चालुक्य वंश जो है त्रिकोणात्मक संघर्ष में भाग नहीं लिया था, परंतु प्रतिहार और पाल और राष्ट्रकूट वंश जो है इसमें भाग लिए हुए थे, ठीक है, जिसमें यानी कि इसमें सफल कौन हुए थे? राष्ट्रकूट, जो कि इसके संस्थापक है दंती दुर्ग। क्वेश्चन नंबर 54 आप सब यहाँ पर देख सकते हैं, प्रतिहार निम्नलिखित सैन्य संगठनों में से कौन से एक सबसे अच्छा माना जाता है? प्रतिहारों के निम्नलिखित, जी हाँ, प्रतिहारों के जो सैन्य संगठन है, ठीक है, प्रतिहारों का जो जैसे कि हम लोगों में भी पैरा कमांडो है, थल सेना है, वायु सेना और इसके बाद प्यारे दोस्तों जल सेना, इनमें से कौन सबसे बेस्ट है आपको बताना है कमेंट करके, ठीक है। और तो वही बात को यहाँ पर बताया गया है, प्रतिहार के भी कुछ सैन्य संगठन थे, उनमें से सबसे अच्छा सबसे सर्वश्रेष्ठ किसे माना गया था? तो पदाति। जी हाँ दोस्तों, ना ही हस्ती को माना गया था, ना ही रथ वाले को, ना ही अश्व सेना को माना गया था, सिर्फ और सिर्फ पदाति सेना को माना गया था, ठीक है, सबसे बेस्ट। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 55 देख सकते हैं आप सभी, किस प्रतिहार शासक ने प्रभास की उपाधि धारण की थी? प्रतिहार वंश के प्रथम शासक कौन थे? नागभट्ट, नागभट्ट। और प्रभास की उपाधि धारण करने वाले कौन थे? मिहिर भोज, ठीक है। गुज्जर प्रतिहार शासक ने प्रभास की उपाधि धारण धारण करने वाले थे Mihir Bhoj. Option number D is the right answer. Question number आपका यहाँ पर 56 है, ऐहोल अभिलेख के रचयिता कौन है? ऐहोल अभिलेख के रचयिता कौन है? रवि कीर्ति, ठीक है, रवि कीर्ति। और ऐहोल अभिलेख में ही जो है हर्षवर्धन और पुलकेशिन द्वितीय के युद्ध के बारे में चर्चा की गई है, जिसमें कि हर्षवर्धन की पराजय हुई थी और ये युद्ध कहाँ पर चली थी? नर्मदा नदी के किनारे। तो ऐहोल अभिलेख के रचयिता कौन है? Ravi Kirti. Option number is the right answer. Question number 57 देख लीजिए, मंगलेश संबंधित था किससे? मंगलेश जो संबंधित था किससे? ये प्रश्न भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है आप सभी के लिए, तो मुझे कमेंट करके बताइए इसका आंसर क्या होने वाला है। तो प्यारे दोस्तों इसका आंसर हो जाता है चालुक्य वंश से जो है मंगलेश संबंधित था। Option number B is the right answer, Chalukya वंश से मंगलेश संबंधित था। कल्याणी की पश्चिमी चालुक्य शाखा का संस्थापक कौन था? कल्याणी की पश्चिमी चालुक्य, कल्याणी की पश्चिमी चालुक्य शाखा का संस्थापक कौन रहा था, इसके बारे में आपको बताना। ये प्रश्न भी आपके एग्जाम में कई बार पूछे जा चुके हैं और इस बार भी 100% पूछे जाएंगे, इसमें कतई संदेह नहीं है दोस्तों। तैल द्वितीय, तैल द्वितीय जो है जो कल्याणी की पश्चिमी चालुक्य के संस्थापक संस्थापक थे, पश्चिमी चालुक्य शाखा के संस्थापक तैल द्वितीय थे। Option number C is the correct answer. Devpal किसका किसका उपासक था? देवपाल किसका उपासक था? देवपाल किसका उपासक था? तो प्यारे दोस्तों बौद्ध धर्म का, बौद्ध धर्म का, ठीक है। पाल वंश के संस्थापक कौन थे? गोपाल। इसके बाद पाल वंश ने ही बौद्ध धर्म को जो है आश्रय दिया हुआ था, ठीक है। बंगाल के पाल धर्म ने ही जो है बौद्ध धर्म को आश्रय दिया हुआ था और देवपाल जो है बौद्ध धर्म का उपासक था। Option number B is the correct answer. Pratihara वंश का प्रथम शासक कौन था? प्रतिहार वंश का जो है यहाँ पर आपको बताना है, प्रतिहार वंश का प्रथम शासक कौन था? क्वेश्चन नंबर आपको यहाँ पर देखना होगा, नागभट्ट, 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 नागभट्ट प्रतिहार वंश का प्रथम शासक था। नागभट्ट प्रतिहार वंश का प्रथम शासक था। Option number B is the right answer. Rashtrakuta वंश का संस्थापक कौन था? दंती दुर्ग। राष्ट्रकूट वंश का प्रथम संस्थापक कौन था? दंती दुर्ग। नागभट्ट जो है प्रतिहार वंश का संस्थापक था। मिहिर भोज जो है ये किस वंश से संबंधित है? ये भी जो है प्रतिहार वंश से संबंधित है, जिसे प्रभास की उपाधि दी गई थी, ठीक है। और वत्सराज की बात करें तो वत्सराज जो है ऐहोल अभिलेख के रचयिता हैं, ठीक है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 62 देखिए, कर्पूर मंजरी के लेखक राजशेखर किसके गुरु थे? कर्पूर मंजरी के लेखक राजशेखर किसके गुरु थे? तो प्यारे दोस्तों यहाँ पर महेंद्र पाल प्रथम के गुरु थे। कर्पूर मंजरी मंजरी के लेखक राजशेखर जो है वो महेंद्र पाल के प्रथम गुरु थे। जी हाँ दोस्तों, महेंद्र पाल प्रथम के गुरु कौन थे? राजशेखर, जो कि कर्पूर मंजरी मंजरी के रचयिता थे, ठीक है। और महेंद्र पाल पालवंश से संबंधित है। यशोवर्मा का शासनकाल कहाँ, कब से कब तक था? यशोवर्मा का शासनकाल कब से कब तक था? 690 ईस्वी से लेकर 740 ईस्वी तक। कुल मिला के ये बेचारा पचास वर्ष तक शासन किया। कौन? यशोवर्मा पचास साल तक शासन किया। कौन? यशोवर्मा, 690 से 740 ईस्वी तक। चालीस। इसके बाद चालुक्य वंश का संस्थापक कौन था? Jai Singh. Option number is the right answer. और राष्ट्रकूट वंश का संस्थापक कौन था? दंती दुर्ग। और पाल वंश के संस्थापक कौन था? तो गोपाल। इसके बाद खालिमपुर, खालिमपुर अभिलेख किस शासक का है? खालिमपुर अभिलेख किस शासक का है? ये प्रश्न भी आपके एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एसएससी रेलवे के लिए तो इंपॉर्टेंट है ही, साथ ही साथ सेकंड ईयर वालों के लिए भी इंपॉर्टेंट है। तो धर्मपाल, खालिमपुर अभिलेख के अभिलेख किस शासक का है? तो धर्मपाल का। धर्मपाल ने ही विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना करी थी नवीं शताब्दी में, नवी नवी सदी में। इसके बाद वस्त्र वत्सराज शासक कहाँ का था? वत्सराज शासक कहाँ का था? ये प्रश्न भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। गुर्जर प्रतिहार वंश का, गुर्जर प्रतिहार वंश का प्रथम संस्थापक कौन था? नागभट था, ठीक है, नागभट था। तो यहाँ पर बात कर ले वत्सराज शासक कहाँ का था? तो गुर्जर प्रतिहार वंश का था। Option number C is the right answer. Question number 67 देख सकिए, राजपूतों के विदेशी उत्पत्ति का प्रतिपादन किसने किया था? यानी कि यहाँ पर कहा जा रहा है कि राजपूत जो है ये विदेशी उत्पत्ति है, यानी कि विदेश से आए हैं राजपूत अपने इंडिया में। ये प्रतिपादन करने वाले सर्वप्रथम किसने किया है ये प्रतिपादन, इसके बारे में आपको बताना है। तो प्यारे दोस्तों यहाँ पर कर्नल टॉड कहते हैं कि राजपूत जो है, Colonel Tod, option number C is the correct answer. Colonel Tod महोदय कहते हैं कि राजपूत जो है ये विदेशी उत्पत्ति का प्रतिपादन है, ठीक है, ये विदेशी उत्पत्ति का प्रतिपादन है। कौन? राजपूत। कौन कहते हैं? Colonel Tod. इसके बाद क्वेश्चन नंबर 61 68 कह रहा है आपका, महेंद्र पाल किस वंश का शासक था? महेंद्र पाल किस वंश का शासक था? तो प्यारे दोस्तों मैंने आपको अभी अभी तुरंत बताया था, मुझे कमेंट करके बताना प्रतिहार वंश का। प्रतिहार का यहाँ पे पाल लगने से कोई इंपॉर्टेंट नहीं करता है कि, क्योंकि आपको यहाँ पर, यहाँ पर वंश पूछा जा रहा है। तो प्रतिहार वंश का शासक था कौन? महेंद्र पाल, ठीक है। पाल वंश की स्थापना किसने की थी? मैंने आपको बताया था गोपाल। और धर्मपाल ने विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना करी थी, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न आप सभी यहाँ पर देख सकते हैं, विक्रमशिला बिहार विश्वविद्यालय की स्थापना किस, किसने करी थी? इसका उत्तर मैं नहीं बताऊंगा, इसे आप कमेंट करके बताना, ठीक है, क्योंकि ये क्वेश्चन मैंने बार बार रिपीट किया और ये क्वेश्चन आपके एसएससी रेलवे और सेकंड ईयर में लगातार पूछे जा रहे हैं और इस बार भी हंड्रेड परसेंट पूछे जाएंगे, इसमें कतई संदेह नहीं है दोस्तों, ठीक है। और आप लोग video number 1 देख लेना, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में देखने को मिलेगा। ये video number 2 है, इसे भी अच्छे से दोबारा देख लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, thanks for.